हाल ही में कोविड 19 व 20 ने संपूर्ण विश्व को हिलाकर रख दिया है। ऐसा विध्वंस विश्वयुद्ध काल में भी नहीं हुआ था। जिज्ञासा वश जानने की कोशिश की कि क्या ऐसा वायरल अटैक इसके पहले कभी हुआ है। क्या इसका उत्तर आयुर्वेद में ढूंढने से मिलेगा? उत्तर मालूम करने के लिए इंटरनेट टटोलना शुरू किया। वाल्मीकि रामायण में कोरोना जैसे वायु प्रकोप का वर्णन मिला। इसे अगली किसी पोस्ट में लाएंगे। कम्पिल आयुर्वेद के लिए जाना पहचाना नाम है। क्या कम्पिल के इतिहास में ऐसा कुछ पढ़ने को मिलेगा? इस कड़ी में हमने कम्पिल के इतिहास के बारे में जानने की कोशिश की है। भारतीय आयुर्वेद विज्ञान का चरक संहिता सर्वप्रथम उपलब्ध ग्रंथ है। पांचाल मंडल की राजधानी कम्पिल में गंगा नदी तट के निकट भ्रमण करते हुए भगवान पुनर्वसु आत्रेय ने अपने शिष्य अग्निवेश आदि को उपदेश दिया था।
की चिकित्सा कर
आयुर्वेद के और अध्ययन, अध्यापन, अन्वेषण आदि का कार्य यहीं से प्रारंभ हुआ। यहाँ की प्रयोगशाला में औषधि परिज्ञान के साथ औषधि के गुणदोष, रस, वीर्य, विपाक आदि पर विस्तृत रूप में खोज की जाती थी। पृथ्वी पर प्राणियों को रोगग्रस्त देखकर चर रूप शेष जी भूलोक में आए। काम्पिल्य में जो उपदेश आत्रेय जी ने दिया उसको प्राप्त कर चरक संहिता नाम के ग्रंथ की रचना आचार्य चरक ने संस्कृत भाषा में की। इसके लिखे जाने का समय डब्ल्यू एस तीन बी सी से डब्ल्यू एस दो बी सी के मध्य है।
प्रभावित आधुनिक विज्ञान के
सभी मतांतरों के पश्चात यह निश्चित है कि चिकित्सा शास्त्र का प्रारंभ आज के पंचाल प्रदेश के फर्रुखाबाद जनपद में ही हुआ था। प्राणियों को देखकर हिमालय पर लगभग सौ ऋषियों की एक सभा की गई, जिसमें कन्नौज, कम्पिल, पांचाल के प्रतिनिधि के रूप धौम्य के भ्राता देवल विश्वामित्र, धौम्य और च्यवन ऋषि उपस्थित हुए थे।
प्राचीन ग्रंथों में से एक वृद्ध ग्रंथ है, आज भी वर्तमान में चलिए मित्रों, अब आपको बताते हैं चरक संहिता में जो प्रमुख आठ स्थान हैं उनमें क्या।
जनश्रुति के अनुसार यह संगम जहां हुआ था उसी स्थल का नाम सौरिंग सौ ऋषि है। इस सभा में पम भारद्वाज मुनि को आयुर्वेद के प्रचार प्रसार का दायित्व सौंपा गया था। चिकित्सा शास्त्र का सांगोपांग अध्ययन करके भारद्वाज मुनि अपने मित्र महाराज प्रशति की राजधानी काम्पिल्य कम्पिल आए। चौदहवीं शताब्दी में एक पुस्तक कल्पतीर्थ के एक लेख के अनुसार फर्रुखाबाद का यह क्षेत्र वन औषधि का महान केंद्र था। यहाँ की मिट्टी और जल का जो वर्णन मिलता है उससे हम निश्चय ही कम्पिल को उस युग का प्रदूषण मुक्त और स्वस्थ नगर मान सकते हैं।
चंद्र किरणों की भांति इसका निर्मल जल जिसके स्नान से और यहाँ की पीली मिट्टी का लेप करने से रोग ठीक हो जाता था तथा विवाह आदि के पहले सुंदरता बढ़ाने हेतु मिट्टी का लेप लगा स्नान करने की प्रथा थी। यहाँ के धन्वंतरी कूट की मिट्टी का सोना बनता था। मिट्टी से सोना बनाने की विधि का वर्णन पटियाली में जन्मे और कम्पिल विश्वविद्यालय में पढ़े अमीर खुसरो ने निम्न प्रकार से किया। तोरज गंधक, मोरज पारा, तामे बैठो नाग पवारा। नागमार नागिन को दीजै, सारा जग कंचन कर लेजै। यहाँ के ब्रह्मकुंड के तट पर उगी मंडूक ब्राह्मी के पत्रे को चूर्ण के साथ पीने से निरोग और किन्नर जैसा मीठा स्वर होता है। यहाँ के उपवनों में औषधियां उत्पन्न होती हैं। इसीलिए विश्व के महान वैद्यरत्न महर्षि चरक ने इस सेमिनार के लिए कम्पिल को चुना था। चरक संहिता में उल्लिखित है कि कम्पिल क्षेत्र में ज्येष्ठ माह के अंतिम दिनों में गंगा किनारे पर आचार्य चरक ने अपने शिष्यों के साथ वन विचरण किया था। आचार्य चरक का काल लगभग 2000 वर्ष पूर्व माना जाता है। वैसे भी पहाड़ा प्रदेश के रूप में यहाँ की पीली मिट्टी बहुत उपयोगी है। कम्पिल से कन्नौज के बीच धौम्य आश्रम, श्रृंगी ऋषि आश्रम, च्यासर आदि स्थान आज भी गंगा किनारे मौजूद है जो शोधपरक है। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें व बेल बटन अवश्य दबा दें।